Everyone, my name is Arbaz. यार देखो अभी ये जो prabhas, ठीक है ना, वो अभी salaar आ रही है जो कि एक के जी एफ का पार्ट नहीं है। चलो ठीक है ना, ये एक पॉजिटिव साइन भी हो सकता है कि जैसे कि है ना, बहुत सी चीज़ें होती है, जैसे कि अगर कोई एक मूवी होती है उसमें cameo होता है, वो cameo बहुत अच्छा निकल जाए, मूवी बहुत अच्छा निकल जाए, तो एक जो हीरो होता है मूवी का लीड हीरो, उससे ज़्यादा कोई और क्रेडिट खा जाता है। ये हमने बहुत सी मूवीज़ में देखा है, ठीक है, बहुत सी मूवीज़ में देखा है, मेरे को नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। सो, अगर salaar के अंदर के जी एफ का कनेक्शन नहीं है, सो रॉकी नहीं है। सो prabhas एक अलग मूवी लेके आ रहा है, एक ऐसी मूवी लेके आ रहा है कि वो खुद हीरो है, तो इससे prabhas को फ़ायदा भी होगा। कोई एक बंदा बाहर से आके पाँच दस मिनट का cameo करके फिर कोई ये नहीं बोलेगा कि भाई के जी एफ की वजह से salaar चली है। सो prabhas को ये फ़ायदा हो गया, ये बेनिफिट हो गया, ये ऐसा मेरा मानना है। एंड, uh, प्रशांत नील वो जितना कॉन्फिडेंस उसमें मेरे को नज़र आ रहा है, कि जितना कॉन्फिडेंस उसमें मेरे को नज़र आ रहा है, वो देख करके तो मेरे को लग रहा है कि बस उसका प्रोडक्ट अच्छा है, वो एक अच्छी मूवी लेकर के आ रहा है। क्योंकि देखो यार, जाहिर सी बात है, अगर आप डंकी के सामने आ रहे हो, शाहरुख खान के सामने आ रहे हो, आप इतने बड़े एक सुपरस्टार के सामने अपनी मूवी को लेकर के आ रहे हो क्लेस के तौर पे, सो आपको अपने प्रोडक्ट पे भरोसा है तभी आ रहे हो, क्योंकि भरोसा नहीं होता तो आप आते नहीं। तो मैं देखना चाहता हूँ कि ये बैटल आगे किस तरीके से जाती है, बट अभी थोड़ा सा और आगे जाना पड़ेगा। अभी prabhas की एक और मूवी आ रही है, ठीक है, वो थोड़ी सी सुपर हीरो टाइप मूवी है, बट उसके बाद क्या, उसके बाद आ रही है स्पिरिट, और जो कि डायरेक्ट करने वाला एक ऐसा डायरेक्टर जिसका नाम बड़े बड़े डायरेक्टर के साथ जोड़ना लोगों ने ऑलरेडी चालू कर दिया है, जिन्होंने भाई वो कबीर सिंह बनाया, बाप लेवल का चला, एंड अभी वो एनिमल लेकर के आए। हाँ, हम संदीप सर, संदीप सर की बात कर रहे हैं जिन्होंने एनिमल बनाया है। उसके बाद अब उनका जो नेक्स्ट होगा वो prabhas के साथ आएंगे स्पिरिट लेकर के, सो वो भी एक खतरनाक मूवी होगा। तो prabhas का एक बात तो है भाई, एक चीज कमाल की है prabhas की, बंदे की जो भी मूवी आती है ना, वो आने के बाद भले फ्लॉप हो जाए, आने से पहले उसकी हाइप कमाल की रहती है। हमने राधेश्याम के साथ देखा, हमने साहो के साथ देखा, हमने आदि पुरुष के साथ देखा, नाउ salaar आने से पहले कितनी हाइप है, आने के बाद क्या होगा वो बात की बात है, बट हाइप ज़बरदस्त रहती है और बंदा बड़े डायरेक्टर इसके ऊपर पैसा इन्वेस्ट करते। और वैसे भी <coughs> संदीप सर का जो मेरा मानना है कि उनकी मूवी जो होती है उनकी चार सौ पाँच सौ करोड़ वाली बजट वाली मूवी होती ही नहीं है। वो अलग बात है कि prabhas अगर डेढ़ सौ करोड़ ले जाएगा तो बजट तीन सौ चार सौ करोड़ हो जाएगा, ठीक है, बट उस बंदे की मूवी में खर्चा होता है सिर्फ सौ या डेढ़ सौ करोड़, सो बंदा बजट वाली मूवी बनाता है। अब देखना पड़ेगा कि स्पिरिट का बजट क्या होता है, तो आने वाला, आने वाले टाइम बताएगा। बट अभी इतना तो है कि prabhas की जो एक लाइनअप थी उसमें एक और बड़ा मूवी जुड़ गया है, जो कि मेरे को लगता है, पॉजिटिव साइंस है, खास करके, prabhas के फैंस के लिए, prabhas के लिए कि चलो ठीक है, आ, हम जो बोल रहे थे कि अभी salaar भी अगर नहीं चला तो आने वाले टाइम में prabhas क्या करेगा। सो एक बात तो क्लियर हो गई कि prabhas के ऊपर अभी भी अच्छे डायरेक्टर, बड़े डायरेक्टर ट्रस्ट दिखा रहे।
भरोसा दिखा रहे, जो कि एक पॉजिटिव साइन मेरे को लगता है। आ, बाकी मेरे को लगता है कि यार एनिमल जिस हिसाब का response, मैसिव response एनिमल को मिला है, तो जब वो prabhas के साथ आएंगे तो इससे भी बढ़िया अमेजिंग तरीके का response स्पिरिट के लिए मेरे को लगता है कि हो सकता है फ्यूचर में हमको देखने को मिले prabhas एंड, अ, संदीप सर के ये कॉम्बो को देखने के लिए। बाकी बताओ आप कमेंट सेक्शन में, अ, स्पिरिट के लिए कितने एक्साइटेड है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। एंड, अ, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड, अ, मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।